हलो मैं हूँ अरूजा और आप देख रहे हैं VDTV टेक्नो स्मार्टफोन हर किसी के जिन्दगी में बहुत इंपोर्टन रोल प्ले करते हैं सोशल मेडिया का इस्तेमाल हो, फोटो लेनी हो या कुछ सर्च करना हो स्मार्टफोन जिन्दगी में बहुत जरूरी हो गया है साथ में उसके रेट अगर पॉकेट फ्रेंडली हो तो बात ही कुछ और हो VDTV टेक्नो में आज हम बात करते हैं 10,000 से कम कीमत वाले फोन के बारे में स्मार्टफोन में हमेशा ज्यादा फीचर के लिए ज्यादा पैसे देने होते हैं लेकिन अब कम कीमत में भी फोली अपडेटेट फोन मिल सकता है शाओमी रेड्मी 9 प्राइम 9,999 में से शुरू होने वाले इस फोन में आपको काफी फीचर मिल जाएंगे इसमें MediaTek Helio G80 प्रोसेसर दिया गया है रेल में Quiet Camera सेट अप दिया गया है इसका प्राइमरी कैमरा 13 मेगा पिक्सल का है फ्रंट में 8 मेगा पिक्सल का कैमरा दिया गया है 6.53 इंच की स्क्रीन दी गई है और ये 5020 मह की बैटरी के साथ आता है रेल में Narzo 30A 8999 रुपे से शुरू होने वाला ये फोन Narzo 20A के बाद अपडेट करके लाँच किया गया था इसमें MediaTek Helio G80 प्रोसेसर दिया गया है 6.5 इंच की IPS LCD स्क्रीन दी गई है इसके रेल में Dual Camera सेट अप दिया गया है इसमें Primary Camera 13 Megapixel का है और Selfie के लिए 8 Megapixel का कैमरा दिया गया है 36,000 mAh की बैटरी दी गई है Xiaomi Poco C3 इसकी कीमत 8,190 है इसमें MediaTek Helio G80 प्रोसेसर दिया गया है 6.5 इंच की स्क्रीन दी गई है इसके रेल में 3 कैमरा सेट अप दिया गया है इसका Primary Camera 13 Megapixel का है फ्रंट कैमरा 5 Megapixel का है इसमें 5000 mAh की बैटरी दी गई है Samsung Galaxy M11 इसकी कीमत 9,999 रुपे रखी गई है इसमें Snapdragon 460 प्रोसेसर दिया गया है इसका Primary Camera 13 Megapixel का है Selfie के लिए इसके फ्रंट में 8 Megapixel का कैमरा दिया गया है जिसमें 5000 mAh की बैटरी दी गई है Xiaomi Redmi 9 इसकी कीमत 8,999 रुपे से शुरू है इसमें MediaTek Helio G80 प्रोसेसर दिया गया है 6.3 इंच की स्क्रीन है इसके Rare में Dual Camera सेटप दिया गया है साथ इसका Primary Camera 13 Megapixel का है और Secondary Camera 2 Megapixel का दिया गया है Selfie के लिए 5 Megapixel का कैमरा दिया गया है 37,000 mAh की बैटरी दी गई है VDTV टेक्नो में आज के लिए बस इतना ही आप जुड़े रहे है VDTV भारत के साथ Thanks for watching